Hello friends, welcome to my channel TradewithPride. I know market काफ़ी ज़्यादा अजीब बिहेव कर रहा है। जो लोग डायरेक्शनल ट्रेड करते हैं उन लोगों के लिए तो मार्केट ये बहुत ही लाइक पाप टाइप का हो गया कि उन लोगों का प्रॉफिट हो ही नहीं रहा है। अगर प्रॉफिट दिख रहा है देन फिर दस पंद्रह मिनट में वो लॉस में आ रहा है, फिर कुछ भी हो रहा है ऐसा टाइप का। और जो लोग मतलब ऑप्शन बाय करता है उन लोगों के लिए भी अभी बहुत मौत है, क्योंकि उन लोगों का भी प्रीमियम डिके बहुत एक्सट्रीम लेवल पे हो रहा है। देन अगर कोई स्ट्रैंगल करता है, शॉर्ट स्ट्रैंगल अगर कोई करता है तो उनका ही मैं देख रहा हूँ कि उनके लिए थोड़ा सा प्रॉफिटेबल है। तो आप इससे कैसे बच सकते हो? आप पोजीशन साइजिंग को एकदम रिड्यूस कर दो। अगर आप दस, दस लॉट से नॉर्मली करते थे तो अभी तीन लॉट पे आ जाओ या पाँच लॉट पे आ जाओ। तो ऐसा करके आप, क्योंकि देखो अभी अगर सर्वाइव कर लिया ना, जब आपके हिसाब से मार्केट आएगा तब आप उसको एग्रेसिवली आप ट्रेड कर सकते हो, तो आप उस टाइम पे आप अपना प्रॉफिट बना सकते हो। लेकिन अभी जो मार्केट चल रहा है उसमें आप कुछ नहीं कर सकते। आप अगर सोचोगे कि मैं ज़्यादा पोजीशन साइजिंग कर दूंगा या फिर कुछ आप ज़्यादा एग्रेसिव हो जाओगे, फोमो आ जाएगा, देन आप यहाँ पर जस्ट यू आर डेड. तो अभी जैसे कि मैं क्या कर रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, मैं पोजीशन साइजिंग कम कर रहा हूँ और मैं थोड़ा सा ना भी ज़्यादा इक्विटी पे भी थोड़ा ध्यान दे रहा हूँ। मतलब मैं पहले अगर मान लो फुल क्वांटिटी से मैं फुल मतलब मेरे कैपिटल से मैं ऑप्शन ट्रेडिंग करता था, तो अभी मैं ऐसा हाफ मतलब कैपिटल से मैं इक्विटी ट्रेडिंग कर रहा हूँ, स्विंग ट्रेडिंग कर रहा हूँ, पोजीशन ट्रेडिंग कर रहा हूँ कि उसमें थोड़ा सा दिख रहा है मुझे तो उसमें थोड़ा सा कर रहा हूँ, तो वह मेरा प्लस माइनस हो गया। मैं अभी एकदम फ्लैट चल रहा हूँ, क्योंकि मैं, ला, मैं एक लास्ट महीना मैंने बहुत अच्छा प्रॉफिट किया था, एक वन वीक तो बहुत अच्छा किया था, लेकिन वो वीक का जो प्रॉफिट है धीरे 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 करके जा रहा है और मैं इसमें समझ गया, तभी मैं थोड़ा सा पोजीशन साइज को रिड्यूस कर दिया। और मैं मार्केट का कुछ अपडेट देना, मार्केट में देखो अभी क्या हो रहा है, गोल्ड ऊपर जा रहा है, क्रूड ऑयल भी ऊपर जा रहा है, डॉलर इंडेक्स भी कहीं ना कहीं बेस बनाने की कोशिश कर रहा है कि अपसाइड ब्रेकआउट करे, गोल्ड तो ऑलरेडी ब्रेकआउट कर चुका है। तो अभी देखो सब कुछ एक साथ नहीं बढ़ सकता, इक्विटी भी भाग रहा है। ऐसा मैंने देखा, अब हिस्ट्री उठा के आप खुद चेक कर लेना कि जब, जब लास्ट लेग ऑफ मार्केट में रैली आता है ना, उसमें ऐसा होता है सब भागता है, then like one has to give up. और मतलब मैं और अक्सर देखा कि गिव अप वो इक्विटी करता है, मतलब ये हो सकता है कि और दो तीन परसेंट ऊपर जाए, ऐसा भी हो सकता है, या फिर यहाँ से ही वो थोड़ा सा गिव अप करे, एक स्लो डाउन आए इक्विटी में कि थोड़ा सा वो नीचे आए, देन मैं क्रैश नहीं बोलूँगा बट हो सकता है कि करेक्शन आए या फिर होल्ड करे, एक स्लो मूवमेंट करे, करेक्शन टाइप का एक टाइम, टाइम बेस्ड करेक्शन जो होता है, time based and price based correction दोनों एक साथ हो जाए। ऐसा हो सकता है कि, कि दस पंद्रह परसेंट का एक रेंज में मार्केट थोड़ा सा करेक्ट करे, देन उसको मार्केट होल्ड करे, देन धीरे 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 नेक्स्ट जाए। क्योंकि मैं हमेशा देखा कि जब भी ये सब चीज़ एक साथ जाता है तब एक इक्विटी में एक रिवर्सल आता है। तो ये मतलब लास्ट लेग ऑफ रैली हमेशा सब एक साथ भागते हैं, तो one is to give up and that use to be equity market. तो अभी देखते हैं क्या होता है, अभी हम लोग वो देखेंगे कि कैसा हो सकता है, हम लोग क्या कर सकते हैं नेक्स्ट वीक, क्या कर सकते हैं, और अभी चार्ट कैसे दिख रहा है, कुछ कुछ swingstocks भी देखेंगे। तो ऐसा हम लोग अभी देखते हैं, चार्ट में जाते हैं, चलो चलते हैं।
तो सबसे पहले देखते हैं bank nifty. bank nifty तो वीकली टाइम फ्रेम में स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, बट मुझे जो लग रहा है ना कि स्ट्रॉन्ग तो दिख रहा है, लेकिन मुझे जो लग रहा है कि ये कुछ रिवर्सल्स आने का चांसेस है। अभी एक आएगा तभी थोड़ा सा बाद में अगर रिवर्सल्स आके थोड़ा सा वहाँ के स्टे करके अगर रिवर्सल्स आके यहाँ पर देन इसको ब्रेक करे, तभी मैं ज़्यादा एग्रेसिव होऊंगा उस बाइंग में। लेकिन अभी जो लग रहा है कि डायरेक्टली जा रहा है तो इसमें मैं थोड़ा सा अभी कॉशियस में रहूँगा। तो इसको हम लोग देखेंगे, थोड़ा ब्रेक डाउन करते हैं। पहले हम लोग 75 मिनट्स में आ जाते हैं, देन हम लोग देखते हैं कि कैसे हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। और मेरा वाला भी बताऊंगा पर्सनल मैं क्या फील कर रहा हूँ उसको मैं हम लोग देखेंगे। तो 75 मिनट्स में जो हम लोग को दिख रहा है, अगर देखो मार्केट अगर किसी मतलब खुदा ना खास्ता मार्केट इसके नीचे आ जाए, bank nifty forty seven thousand इस कैंडल के नीचे, ये वाला कैंडल जो है डोजी टाइप का जो कैंडल है, इसके नीचे अगर आना स्टार्ट कर दे ना इसके नीचे, तो ये पोजिशनली बेरिश बन जाएगा। अगर ये ये राउंड फिगर में आ जाएगा आपका ऑलमोस्ट 850 के आसपास, 47 850, अगर इसके नीचे मार्केट आना स्टार्ट कर दे, bank nifty आना स्टार्ट कर दे, देन हम लोग थोड़ा सा पोजिशनली बेरिश सोच सकते हैं। देन हम लोग का टारगेट थोड़ा बड़ा भी हो सकता है। टारगेट बड़ा इन द सेंस कि कम से कम मार्केट इस लेवल के आसपास तक आने की कोशिश करे, इस जोन के आसपास तक मार्केट आने की कोशिश करेगा, तब ये सब और रेस्पेक्ट नहीं करना चाहिए, देन इस जोन के आसपास तक आ जाना चाहिए। हज़ार पॉइंट के हम लोग एक मूव मिल सकता है अगर फोर्टी सेवन एट फिफ्टी के नीचे bank nifty आना स्टार्ट कर दे, ठीक है। तो अभी हम ये तो हो गया नीचे के साइड हम लोग का एक लेवल मिल गया, ठीक है। और मैं पर्सनली मैं कैसे ट्रेड करना पसंद करूँगा, क्योंकि ये कंटिन्यू से जा रहा है, ठीक है, कंटिन्यू से जा रहा है, लेकिन अगर ये कंटिन्यू से जाके अगर ये अभी फिर से थोड़ा ऊपर और ऊपर चला जाए, लाइफ हाई को क्रॉस कर, लाइफ हाई के आसपास है ऑलमोस्ट, ये अगर थोड़ा सा ऊपर और क्रॉस कर जाए तो मैं इसमें थोड़ा सा ढूंढूंगा रिवर्सल्स के लिए। अगर मान लो मंडे के दिन फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन हो या गैप, गैप अप हो तो भी चलेगा। गैप डाउन ऐसे होने से भी अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है, मान लो forty eight, eight thousand three hundred, two hundred के आसपास गैप डाउन हो जाता है, तो ऐसे ही ये नेगेटिव बन चुका होगा अगर गैप डाउन हो गया तो। और अगर फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन हो या थोड़ा सा गैप अप हो, देन मैं देखूंगा कि ये आठ सौ नौ सौ के आसपास, इस लेवल के आसपास forty eight eight hundred, forty eight nine hundred के आसपास अगर यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम में कुछ रिवर्सल्स मिलता है मुझे, देन मैं रिवर्सल्स के लिए ट्रेड करना पसंद करूंगा। और मेरा टारगेट इसके आसपास तक हो जाए, 48,000 के आसपास तक का हो जाना चाहिए, मतलब 2% के आसपास का मैं रिवर्सल्स के लिए ट्राई करूंगा अगर वहाँ पर मुझे कुछ रिवर्सल साइन मिलता है। ये मेरा पर्सनल है। और अगर चार्ट वाइज देखोगे तो चार्ट अभी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है bank nifty का, अच्छा खासा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, वीकली टाइम फ्रेम में पूरा वीकली जो कैंडल बना है वो भी स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मैं रिवर्सल्स के लिए प्ले करना पसंद करूंगा अगर फ्लैट ओपन होता है और अगर गैप अप होता है। और ऐसे बहुत बड़े गैप डाउन में तो ऑलरेडी ये आपका बेयरिश बन, बन चुका होगा। तो अगर हम, हम लोग इंट्राडे देखते हैं, इंट्राडे में कैसे कर सकते हैं। इंट्राडे में देखो आजकल क्या हो रहा है, इंट्राडे में कुछ भी मतलब आप ट्रेड नहीं कर सकते, क्योंकि पहला ये यहाँ अगर मान लो यहाँ पर कोई बेयरिश पोजीशन बनाया, देन उसी दिन उसका फिर ऐसे हिट हो गया। यहाँ पर भी जो मूवमेंट था इतना स्लो मूवमेंट धीरे धीरे बढ़ा, लेकिन लास्ट में जस्ट एक लास्ट में एक स्पाइक आया, ठीक है। और देखो मार्केट जब बुलिश बनता है, मतलब बुलिश होता है, मार्केट ऊपर जाता है, तो मार्केट दो तरह से ऊपर जाता है, या तो मार्केट गैप अप हो के आपका हाथ में नहीं आएगा, या फिर गैप अप नहीं होने से भी अगर फ्लैट ओपन होता है देन धीरे धीरे बहुत स्लो मूवमेंट आता है। तो इसलिए मैं बुलिश साइड में ज़्यादा ट्रेड करना पसंद नहीं करता हूँ, क्योंकि बुलिश साइड में बहुत स्लो मूवमेंट होता है, या फिर आपका अगर गैप अप होके जाता है वो अच्छा है, अगर बहुत बड़ा मतलब गैप अप हो के मार्केट ऊपर जा रहा है तो वो अच्छा होता है, क्योंकि उसमें थोड़ा लाइक एग्रेसिव वो ऊपर जाता है। अगर फ्लैट ओपन होकर स्लो स्टडी जाता है तो उसमें आपका बहुत पेशेंस चाहिए और आपको उसमें रुकना आना चाहिए। हाँ, तो इसमें आपका तभी आपको प्रॉफिट मिलेगा। देखो यहाँ पर अगर कोई, जैसे कि ये दो कैंडल जो बनाया था, ये दो कैंडल देखो आप लोग, यहाँ से अगर कोई बाई किया होगा, इस ये दो कैंडल देख के वो डर गया होगा। देन फिर फिर नेक्स्ट डे क्या हुआ, गैप अप हो गया, गैप अप हो गया, पूरा दिन साइडवेज रहा। तो आपको समझ में आ रहा है कैसा कैसा ट्रिकी मार्केट हो गया। फिर उस दिन में नेक्स्ट डे भी फिर पूरा साइडवेज, पूरा दिन साइडवेज। इस दिन भी मोमेंट आया लेकिन इतना स्लो मोमेंट आया किसी का हाथ में नहीं गया होगा। देन यहाँ पर भी देखो पूरा पहले मोमेंट आया, देन पूरा दिन साइडवेज धीरे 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 ऊपर गया। देन कल भी सेम हुआ। तो इसमें आपको अगर ऑप्शन कोई सेल करता तभी वो पैसा कमाएगा, नहीं तो ऐसा नहीं लग रहा है कि कुछ डायरेक्शनल तो है ही नहीं। अगर कोई ऑप्शन भी सेल करेगा तब भी डायरेक्शन कैसा हो रहा है, स्लो एंड स्टडी, एकदम स्लो, मतलब साइडवेज वोलेटाइल मार्केट बोल सकते हो। साइडवेज एक एक कैंडल में थोड़ा मूव हो रहा है, दैट्स इट. अच्छा, अभी हम लोग bank nifty इंट्राडे में क्या कर सकते हैं, अगर फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद इसको अगर क्रॉस करने से हम लोग इसको ट्रेड कर सकते हैं, आठ सौ तक का हम लोग का टारगेट मिल जाना चाहिए दो सौ ढाई सौ पॉइंट के लिए। और अगर फ्लैट ओपन होके ये नीचे की तरफ तभी ट्रेड करते हैं, नीचे की तरफ लेवल बहुत दूर है, ठीक है, इसके नीचे आने से आप ट्रेड कर सकते हो, या फिर आप थोड़ा वेट करो कि यहाँ पर कोई प्राइस एक्शन बना रहा है क्या, अगर प्राइस एक्शन बनाता है देन आप उसको ट्रेड कर सकते हो, वरना आप उसको वेट करना पड़ेगा इस लेवल के ब्रिज करने का। तो ये लेवल थोड़ा थोड़ा दूर है, तो हम लोग बुलिश साइड में देखेंगे अगर फ्लैट ओपन होता है तो। और अगर मान लो गैप अप हो गया, बहुत बड़ा गैप अप हो गया, लाइक सात सौ आठ सौ के आसपास गैप अप हो गया, देन हम लोग यहाँ पर पहले थोड़ा सा रिवर्सल्स के लिए देख सकते हैं, पहले पाँच दस मिनट में अगर हम लोग को कुछ बेरिश साइड मिलता है तो हम लोग रिवर्सल्स के लिए देख सकते हैं, एटलीस्ट यहाँ तक के लिए फाइव हंड्रेड तक के लिए हम लोग रिवर्स के लिए देख सकते हैं। और बहुत बड़ा गैप डाउन हो गया, बहुत बड़ा गैप डाउन होने से भी हम लोग डाउन बेरिश साइड में ट्रेड करेंगे, लेकिन हम लोग को तो प्राइस देखना पड़ेगा, ये पुल बैक करके फिर जब ये ब्रेक कर रहा होगा तभी हम लोग उसको ट्रेड कर सकते हैं। अभी देखते हैं हम लोग nifty nifty देखो वीकली कैंडल में कैसा बनाया, एकदम लाइक डोजी टाइप का बनाया, कोई मूवमेंट नहीं है, कुछ नहीं है। तो इसमें nifty वीकली टाइम फ्रेम में थोड़ा सा डाइसी दिख रहा है, मुझे ज़्यादा कंफर्ट नहीं दे रहा है। और bank nifty तो अच्छा दिख रहा है, लेकिन bank nifty में मुझे जो लग रहा है कि डायरेक्टली जा रहा है, तो इसमें कुछ रिवर्सल्स आएगा तभी मैं उसके बाद जो अगर अपमूव आता है तब मैं उसमें ज़्यादा बिलीव करना पसंद करूँगा। तो अभी nifty में ये वाला मुझे जो लग रहा है अभी वीकली टाइम वीकली देखे कि थोड़ा डाइसिव दिख रहा है, हो सकता है साइडवेज रहे या फिर थोड़ा सा ये नीचे की तरफ सिंक हो। तो अभी हम लोग सेवेंटी फाइव मिनट्स में आ जाते हैं और देखते हैं हम लोग वीकली कैसे ट्रेड कर सकते हैं। तो इन, इसमें हम लोग को देखो एक, एक जोन मिल गया, यहाँ पर ये वाला जो लेवल है, ये वाला लेवल है मतलब twenty two thousand three fifty, three fifty से ऊपर है या फोर हंड्रेड थ्री फिफ्टी के इस रेंज को अगर तोड़े bank nifty, देन हम लोग को नीचे के साइड अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है। और ऊपर के साइड ये वाला लेवल तोड़ना जरूरी है, सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड से बहुत अच्छा शार्प सेलिंग आया था, तो सिक्स हंड्रेड जब तक ना तोड़े तब तक हम लोग बुलिश के लिए देख नहीं सकते। ये वीकली टाइम फ्रेम में बता रहा हूँ, मतलब सेवेंटी फाइव मिनट्स में आ गया तो कि हम लोग इस पोजिशनल देखेंगे, इसलिए क्योंकि हम लोग का अगर सिक्स हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड लेवल और नीचे के लेवल थ्री फिफ्टी लेवल, ये साढ़े तीन सौ पॉइंट मेरे लिए वॉलेटिलिटी जोन है और इसमें नो ट्रेडिंग जोन हो जाएगा मेरे लिए अगर मैं थोड़ा सा पोजिशनल ट्रेड करता हूँ। और अभी जो दिख रहा है nifty में से वही दिख रहा है क्योंकि इसको क्रॉस नहीं करेगा जब तक और नीचे इस, इसको क्रॉस नहीं करेगा जब तक इस रेंज पे हो सकता है nifty थोड़ा सा वाइल्ड मूव भी करे और वॉलेटाइल मूव भी करे। nifty देखते हैं इंटरडे में, इंटरडे में देखो पूरा ये फ्लैट बन के एकदम मतलब लास्ट डे एकदम फ्लैट ट्रेड किया और थोड़ा सा bank nifty थोड़ा सा मूव किया था और ये बहुत ही ज़्यादा फ्लैट हो गया था।
तो अभी हम लोग इसमें क्या कर सकते हैं, हम लोग के पास रेंज है, तो अभी अगर ये वाला रेंज जहाँ पे जिस टाइप पे ब्रेक करेगा थोड़ा सा एक मूव आने का मतलब कोशिश करेगा ये। तो हम लोग को क्या करना चाहिए, अगर ये मूव फ्लैट ओपन होगी इसको ब्रेक करे, इस, इस जोन को ब्रेक करे, ठीक है, इस जोन को कहीं पर ब्रेक करे तो हम लोग को पहला टारगेट इस तरफ ये वाला हो जाना चाहिए, ज़्यादा नहीं मतलब 100 पॉइंट जैसा आसपास का, और इसको ब्रेक करे तो नीचे भी हम लोग को 100 पॉइंट जैसा आसपास का एक टारगेट मिल जाना चाहिए। तो ये हम लोग का बेसिक हो जाएगा। और अगर अगर बहुत बड़ा गैप अप होता है, इस लेवल के आसपास गैप अप होता है, तो हम लोग को पहले रिवर्सल्स के लिए देख सकते हैं हम लोग पाँच दस मिनट में, और तो हम लोग रिवर्सल्स के लिए ट्रेड कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखेंगे सेकंड हाफ में कि अगर सेकंड हाफ में बेस बना के फिर ऊपर जा रहे थे ना, सेकंड हाफ में हम लोग फिर से बुलिश ट्रेड भी ले सकते हैं। और अगर बहुत बड़ा गैप डाउन हो जाता है, बहुत बड़ा गैप डाउन होने से भी हम लोग इसको वेरी साइड ट्रेड करेंगे, लेकिन हमको प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा। पुल बैक करके जब ये ब्रेक कर रहा होगा तभी हम लोग इसमें घुस सकते हैं। देखो अभी मार्केट में जो हो रहा है उसको लेकर आप ज़्यादा फ्रस्ट्रेट मत हो, अभी आपको पोजीशन साइज कम कर दो। अगर आप पहले लॉस हर रोज़ रहते हैं दस हज़ार रुपये, तो अभी तीन हज़ार रुपये का मैक्सिमम लॉस रख लो, क्योंकि जब मार्केट आपके हिसाब से चलने लगेगा ना तब आप इसमें अच्छा प्रॉफिट तब कर सकते हो। तो अभी अगर आप बचाओगे नहीं तब बाद में अगर मार्केट आपके हिसाब से भी चलेगा तो आप उसमें डर के मारे आप उसमें ट्रेड नहीं कर पाओगे। Monday मिड कैप nifty का भी एक्सपायरी है तो उसको देखते हैं। मिड कैप nifty में देखो पूरा वो ये भी एकदम अच्छा खासा रेंज में फंसा हुआ है, तो ये रेंज जिस तरह भी ब्रेक करेगा ना अच्छा मूव अभी आने का चांस है। तो ये वाला जो रेंज, ये वाला रेंज और नीचे की तरफ ये वाला रेंज, ये वाला रेंज, ये सब थोड़ा छोड़ दो, ये वाला रेंज मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये जो जोन बना हुआ है, अगर इस जोन को किसी भी साइड ब्रेक करेगा ना, नीचे के लेवल एट ट्वेंटी फाइव और ऊपर नाइन हंड्रेड के आसपास, ये हाँ एट एट्टी नाइन हंड्रेड के आसपास, nine hundred to eight twenty five, ये वाला जोन जिस साइड भी ब्रेक करेगा हम लोग को कम से कम सत्तर अस्सी पॉइंट्स का एक अच्छा खासा मूव मिलने का चांसेस है। हो सकता अभी देखो मार्केट ऐसा है, अगर मार्केट को नीचे आना होगा ना तो ये जब ब्रेक करेगा तो मार्केट बहुत फास्ट नीचे आएगा, आपके हाथ में नहीं आएगा, बहुत फास्ट, मतलब दो दो कैंडल में एक कैंडल में आपका पूरा वो अपना आप मूव दे चुका होगा। तो इसलिए आपको ये पकड़ना आना चाहिए। अगर इसको अगर ये ब्रेक करेगा ना, इस लेवल को 825 को ब्रेक करेगा और ऊपर 900 को अगर ब्रेक करता है तो हम लोग को एक अच्छा खासा मूव मिल सकता है। तब ये वाला जोन भी और रेस्पेक्ट नहीं करेगा, ऊपर चला जाएगा। तो इसको हम लोग को देखना है कि ये कौन सा साइड ब्रेक करता है, और सेम उसमें रखना है। अगर बहुत बड़ा गैप अप देता है तो हम लोग को वेट करना, मतलब बहुत बड़ा गैप अप देने से हम रिवर्सल्स के लिए प्ले कर सकते हैं, और बहुत बड़ा गैप डाउन देने से हम लोग बेरी साइड में ही ट्रेड करेंगे, लेकिन प्राइस एक्शन के बाद। और बहुत बड़ा गैप अप देने से हम लोग देखेंगे कि मतलब थोड़ा पहले थोड़ा सा रिवर्सल्स के लिए प्ले करेंगे, देन देखेंगे सेकंड हाफ में कि अगर ये कौन सा साइड ब्रेक करे रेंज बनाकर, क्योंकि सेकंड एक्सपायरी के दिन सेकंड हाफ में ज़्यादा वायलेंट मूव आता है। अब कुछ देखते हैं हम लोग INTRADAYSTOCKS। पहला स्टॉक है ग्रासिम। अभी मैं कुछ अलग टाइप का चार्ट आप लोगों को बताऊंगा, अगर आपको पसंद आता है तो ना बताना कि कौन सा आप लोगों को ट्रेडिशनल चार्ट पैटर्न हिसाब से पसंद है या फिर मैं जो मेरा वाला देता हूँ उस हिसाब से पसंद आएगा। जो आपको पसंद आएगा आप कमेंट करके बताना, मैं उस हिसाब से बाद में नेक्स्ट INTRADAYSTOCKS दूंगा। तो अभी आज खाली ग्रासिम में मैं लाया हूँ कि मुझे लग रहा है कि जो ये वाला जोन है, ये वाला जो रेंज है ना, ये वाला, ये वाला लो इसका, ये अच्छा खासा सपोर्ट का काम करेगा, ठीक है। अगर Monday के दिन ये स्टॉक अगर हम लोग को इस जोन पे कहीं पर मिलता है, या फिर ये हो सके कि अगर ये गैप डाउन हो या फ्लैट हो के थोड़ा सा नीचे आए, तो यहाँ पर थोड़ा सा बेस बना के ऊपर जाने की कोशिश करें, हम लोग को यहाँ पर एक ट्रेड मिल सकता है। हाँ ठीक है, तो हम लोग को बाइंग के लिए देखना है इसको। अगर ये फ्लैट हो, गैप डाउन हो चलेगा, थोड़ा नीचे आए फिर भी चलेगा। हम लोग को बस देखना है कि इस इस जोन के आसपास अगर कुछ हम लोग को बना रहा है ये कुछ भी, अगर यहाँ पर कुछ भी बुलिश मिलता है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में भी, तो हम लोग यहाँ पर इसको बाइंग के लिए देख सकते हैं। तो हम लोग इसका लो का थोड़ा नीचे का स्टॉप लॉस हो जाएगा, तो हम लोग का टारगेट अच्छा खासा हो सकता है, हो सकता है कि यहाँ तक भी आ जाए ये स्टॉक फिर से। नेक्स्ट स्टॉक है एनटीपीसी। एनटीपीसी हम लोग देखेंगे सेलिंग के लिए, ये फ्लैट ओपन होके, ये फ्लैट ओपन होके थ्री फिफ्टी टू ये सब क्रॉस करे, देन हम लोग इसको सेल के लिए कर सकते हैं। देन एक दो से तीन रुपये स्टॉप लॉस रहेगा, देन वन से टू हम लोग का मिनिमम टारगेट हो जाना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक है डिविजल। डिविजल भी हम लोग सेलिंग के लिए देखेंगे। या अगर फ्लैट ओपन होके ये थ्री सेवन फोर जीरो को क्रॉस करे या फिर थ्री सेवन थ्री जीरो को क्रॉस करते हैं हम लोग सेल पोजीशन बना सकते हैं। देन इसमें हम लोग का पंद्रह से बीस रुपये स्टॉप लॉस रहेगा, देन वन टू हम लोग का मिनिमम टारगेट हो जाना चाहिए। नेक्स्ट स्टॉक है आईआरसीटीसी। आईआरसीटीसी हम लोग सेलिंग के लिए देखेंगे, ये फ्लैट ओपन हो देन हज़ार को ब्रेक करे, ये नीचे हज़ार राउंड फिगर इसको ब्रेक करें तो नाइन नाइनटी नाइन इसे ब्रेक करते हैं हम लोग ट्रेड कर सकते हैं। एक एक दो रुपये छोड़ देना, देन इसमें हम लोग का पाँच से छः रुपये स्टॉप लॉस रहेगा, देन वन टू हम लोग का मिनिमम टारगेट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टॉक है बी वी एल, ये भी हम लोग सेलिंग के लिए देखेंगे। फ्लैट ओपन होके फोर्टीन एट्टी फाइव को तोड़े, देन फोर्टीन फाइव को तोड़ते हैं हम लोग इसमें ट्रेड कर सकते हैं। देन इसमें सात से आठ रुपये स्टॉप लॉस रहेगा, देन वन टू आप लोग का मिनिमम टारगेट हो जाना चाहिए। अभी देखते कुछ swingstocks daily time frame में आ गया मैं, क्योंकि अभी मैं थोड़ा सा पोजिशनल टाइप का ट्रेड में ढूंढ रहा हूँ, स्टॉक्स ढूंढ रहा हूँ जो मुझे थोड़ा लंबा में रख सकूँ उसको, इसलिए मैं मैं जो खुद मैं पिक करता हूँ मैं आपको वही देता हूँ। तो कजारिया सेरेमिक्स ये आप देख सकते हो, थोड़ा इसका चार्ट थोड़ा सा अभी तक अच्छा से बना नहीं, लेकिन ये मुझे लगता है ये बनना चाहिए अच्छे से, तो अच्छे से बनेगा ना चार्ट तो ये बहुत ही अच्छा चार्ट दिख रहा है। देखो ये अच्छा खासा मूव देने का अच्छा खासा टाइम स्पेंड किया इस रेंज पे, तो अगर इसको ये थोड़ा सा अभी यहाँ से अच्छा खासा एक पुल बैक भी दे रहा है, मतलब ऊपर की तरफ जाने की कोशिश कर रहा है। तो देखिए ये पहला वाला लो भी वीकली टाइम पर मैं देख रहा हूँ, अभी देखिए पहला वाला लो भी ब्रेक नहीं किया, ये वाला मेन लो, देन इसको ये ब्रेक किया, लेकिन ब्रेक करते इमीडिएट ये फिर से रिटर्न जाना शुरू कर दिया। अगर ये इसको थोड़ा सा होल्ड करके ये थोड़ा सा जाता है ऊपर की तरफ, देन हम लोग का ये अच्छा खासा एक ट्रेड मिल सकता है इसमें, और ये स्टॉक थोड़ा सा ऊपर तक भी जा सकता है, मतलब ये जो लाइफ है ये सब भी क्रॉस कर सकता है like in near future. But इसको हम लोग वॉच लिस्ट में रखेंगे और इसको हम लोग ट्रैक करेंगे। देखो लास्ट में जब से मैं SwingStocks देना, सब SwingStocks आप जाके देखना मेरे वीकली वीडियोज़ में, तो आपको हर SwingStocks में कुछ ना कुछ मिला होगा। अगर मैंने पाँच दिया तो उसमें से एक या दो में अच्छा मूव आया होगा, और दो तीन में अगर हो सके तो आपका मिनिमम स्टॉप लॉस हिट हुआ होगा, या फिर आप कॉस्ट टू कॉस्ट निकल गए होंगे, ऐसा आपका मिलेगा। क्योंकि मैं ऐसे ही पिक करता हूँ, मुझे नहीं चाहिए कि मैं एकदम हर स्टॉक मेरा आउट परफॉर्म करे। मेरा एक दो स्टॉक आउट परफॉर्म करने से मेरा हो गया। अगर मैं पाँच स्टॉक्स में मेरा होल्डिंग है तो एक या दो करें और बाकी तीन में बस मेरा माइनर लॉस हो या फिर कॉस्ट टू कॉस्ट मेरा हो जाए तब भी चलेगा। मैं ऐसे ही ट्रेड करता हूँ और मैं यही आपको सिखाना चाहता हूँ कि ये सब करके भी आप इक्विटी में बहुत अच्छा प्रॉफिट कर सकते हो। तो इसमें आपका जो अभी दिख रहा है कि देखो ये चार्ट अच्छा एकदम एक अच्छा वर्टिकल मूव देके देन यहाँ पर बहुत टाइम तक स्पेंड किया टाइम, ठीक है। और इसका जो मूव था इसका फिफ्टी परसेंट भी ये ब्रेक नहीं किया, इसका फिफ्टी परसेंट आप अगर कैलकुलेट करो फिफ्टी परसेंट भी ब्रेक नहीं किया, इतना टाइम तक ये ब्रेक नहीं किया और ऊपर बहुत टाइम से ये खुद को रोक रहा है, होल्ड कर रहा है। तो हो सकता है कि ये फ्यूचर में ये स्टॉक आपको अच्छा खासा मूव दे सकता है। तो हम लोग क्या कर सकते हैं इसको, इसमें देखो इसमें एक ट्रेंड लाइन भी बन रहा है, अगर आप इसको ड्रॉ करोगे तो एक ट्रेंड लाइन भी बन रहा है। तो ये ट्रेंड लाइन ब्रेक करने से हम लोग को अच्छा खासा एक ट्रेड मिल सकता है। तो ये हम लोग थोड़ा नोटिस में रख सकते हैं और इसको हम लोग ट्रैक कर सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक है पोकरना। पोकरना में भी हम लोग इसको देखो एक ट्रेंड लाइन हम लोग को दिख रहा है यहाँ पर, अगर इसको ब्रेक करेंगे तो हम लोग को इसमें अच्छा खासा मूव देखने को मिल सकता है। तो हम लोग इसको वॉच लिस्ट में रख सकते हैं, देन इसको हम लोग ट्रैक कर सकते हैं। अगर इसको हम लोग वीकली टाइम फ्रेम में भी देखेंगे तो वीकली टाइम फ्रेम में भी ये यहाँ नीचे आके थोड़ा सा कंसोलिडेट कर रहा है, अच्छे से खुद को होल्ड कर रहा है। ये देखो एक गिरावट आया, देन एक उठने के बाद यहाँ पर अभी एक रेंज टाइप का बना रहा है, अगर इसको ये ब्रेक करेगा ऊपर की तरफ देन हम लोग को एक अच्छा खासा मूव मिल सकता है। और इसमें एक इंटरेस्टिंग बात आप देखना, जब भी ये रेड कैंडल ग्रीन कैंडल बनाया तो कितना अच्छा खासा वॉल्यूम में बनाया, और रेड कैंडल में ये खाली एक ही एक ही था जो स्पाइक है, बाकी देखो बाकी ग्रीन कैंडल सब देखो अब कितना वॉल्यूम में बनाया, ठीक है। देखो सबका देखो, बस एक देखो यहाँ पर एक है छोटा सा, मतलब ये भी इतना मतलब वो नहीं है, स्ट्रॉन्ग नहीं, उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है। इसको छोड़ के कोई भी इतना रेड कैंडल कोई भी इतना वॉल्यूम में नहीं, बाकी ग्रीन में देखो हर कोई वॉल्यूम में, हर कोई वॉल्यूम में। तो इसमें इनर बाइंग हो रहा है आई थिंक, मतलब मैं देखो मैं कोई जज नहीं कर रहा हूँ, यहाँ पर हो रहा है कि मुझे लग रहा है कि इनर बाइंग हो रहा है। तो ऐसा हो सकता है कि अगर इसको ब्रेक करेगा देन इसमें अच्छा मूव, अगर आप इसको लॉन्ग टर्म में से खींचोगे तब भी आपको एक अच्छा खासा ट्रेंड लाइन देखने को मिल जाएगा। तो इसको अगर ब्रेक करता है तो हम लोग को हो सकता है अच्छा खासा एक अपसाइड मूव भी मिले। नेक्स्ट स्टॉक है आशा इंडिया। आशा इंडिया में भी देखो ये देखो ये, ये वाला जो लास्ट कैंडल बनाया इसमें देखो क्या वॉल्यूम आया, ठीक है, ठीक ऊपर से थोड़ा सा रिजेक्शन भी आया, इट्स ओके. बट हम लोग का भी देखना है कि इसको ये, ये वाला जोन को क्रॉस करता है अच्छे से, अगर ये वाला जोन को क्रॉस करता है अच्छे से, इसको अगर क्रॉस कर लिया देन ये सब में रुकेगा नहीं, मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, ये सब जोन मल्टीपल टाइम टेस्ट हो चुका है, तो इसमें और रुकना नहीं चाहिए, ये ब्रेक कर देना चाहिए। देन एटलीस्ट यहाँ तक तो आ जाना चाहिए। बाद में यहाँ पर अगर आगे आके थोड़ा सा टाइम स्पेंड कर देना हम लोग को ये बाद में बहुत बड़ा भी मूव दे सकता है। अगर आप इस वीकली टाइम फ्रेम में भी देखोगे इसमें भी आपको सिमिलर पैटर्न मिलेगा। देखो ये एक वर्टिकल मूव दिया, देन यहाँ पर अच्छा खासा टाइम स्पेंड कर रहा है, बहुत टाइम स्पेंड कर दिया, ऑलमोस्ट दो साल टाइम स्पेंड कर दिया यहाँ पर, डेढ़ दो साल। देन इसमें अगर ये ब्रेक करता है ना तो इसमें अच्छा खासा एक मूव आने का चांसेस है कि दो डेढ़ दो साल से स्टॉक ये सब स्टॉक्स कुछ मूव ही नहीं किया, तो हो सकता है कि नेक्स्ट जो लेग ऑफ रैली आएगा तो इसमें ये पार्टिसिपेट करे, बाकी स्टॉक थोड़ा सा पीछे आए, देन ये सब स्टॉक ज़्यादा आगे बढ़े। नेक्स्ट स्टॉक है सिम्फनी। सिम्फनी देखो ये पूरा एकदम सॉलिड एक रेंज बना के इसको रेंज को ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, और वॉल्यूम देखो, लुक एट द वॉल्यूम्स, कैसा वॉल्यूम है इसका। तो ये अगर इस रेंज को ब्रेक करे थे अच्छे से, अभी तो ब्रेक करके ऊपर ही ऑलमोस्ट, अगर ये सच में ये थोड़ा सा और स्टे करने लग जाए यहाँ पर तो हम लोग को एक अच्छा खासा मूव मिल सकता है। एटलीस्ट हम लोग ये वाला गैप जो है, ये वाला गैप तो हम लोग को फील होते हुए मुझे तो दिख रहा है, ये वाला गैप फील हो जाए। देन उसके बाद हो सकता है कि यहाँ पर यहाँ से थोड़ा सा फिर से नीचे की तरफ आए, देन थोड़ा सा रह के देन बाद में वो फ्यूचर का दिखा जाएगा। लेकिन मुझे तो एटलीस्ट यहाँ तक का अगर ट्रेड दिख रहा है, अगर ये इसको तोड़ता है अच्छे से तो यहाँ तक का मुझे ट्रेड तो आराम से दिख रहा है। तो ये हम लोग का रडार में रहना चाहिए और हम लोग इसको देख सकते हैं, इसको ट्रैक कर सकते हैं, इससे कुछ सीख सकते हैं। Next stock is Chola holding. Chola holding में देखो ये, ये भी पूरा एकदम वर्टिकल मूव देखे, देन ये फिर से ये पूरा एक रेंज में ट्रेड कर रहा है। अगर इसको ये ब्रेक करेगा अच्छे से देन हम लोग को ये सब लेवल और मतलब रेस्पेक्ट करते हुए नहीं दिखेगा, ये पूरा लाइफ हाई क्रॉस करके ऊपर चला जाना चाहिए। देन ये हो सकता है नेक्स्ट लेग ऑफ रैली में ये सब स्टॉक्स आ गया है। तो हम लोग ने सारा स्टॉक्स देख लिया। तो अभी देखो जो अभी ये चल, चल रहा है ना जो मार्केट में, ये अब हो सकता है इलेक्शन तक रहे, क्योंकि यूएस मार्केट भी थोड़ा गिव अप कर रहा है, सब कुछ थोड़ा गिव अप कर रहा है, मतलब मार्केट बाकी मार्केट्स यूएस मार्केट हो, यूरोपियन मार्केट्स हो, एशियन मार्केट्स हो, सब थोड़ा गिव अप कर रहा है, लेकिन इंडिया थोड़ा अभी इतना गिव अप नहीं कर रहा है। हो सकता है इलेक्शन का ऐसा इफेक्ट हो या कुछ भी हो, वी डोंट नो. बट अभी हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा हम लोग पेशेंस रख के अगर हम लोग को कोई ट्रेड अच्छा मिलता है तो हम लोग पोजीशन लेंगे इसमें, लेकिन हम लोग उतना एग्रेसिव अभी नहीं रहेंगे। जब थोड़ा सा मार्केट में अच्छा मूव आना शुरू हो जाए फिर हम लोग उसमें थोड़ा सा पोजीशन ऐड कर सकते हैं और उसमें थोड़ा सा एग्रेसिव ट्रेड कर सकते हैं। क्योंकि अभी जैसा लग रहा है, क्योंकि मार्केट देखो कुछ भी मतलब यूएस मार्केट गिरता है पाँच सौ पॉइंट, नेक्स्ट हम लोग का मार्केट तीन सौ पॉइंट गैप अप होता है या दो सौ पॉइंट गैप अप होता है, तो ये लाइक कुछ तो मतलब अलग चीज़ चल रहा है। तो ये हम लोग अभी बियर करना पड़ेगा, हम लोग के पास कुछ ऑप्शन नहीं है तो बियर ही करना पड़ेगा। देन हम लोग देखेंगे कि हम लोग जब हम लोग का हिसाब से मार्केट चलेगा देन हम लोग उसमें अच्छे से ट्रेड कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी आप ज़्यादा just don't lose your capital now, like बहुत ज़्यादा कैपिटल लूज मत करो। इसलिए मैंने, मैं जैसे पहले स्टार्टिंग में भी कहा था, मैं थोड़ा सा भी इक्विटी में भी आधा, ऐसे भी मैं नॉर्मली इक्विटी में रहता हूँ, लेकिन मैं इसमें तो अभी थोड़ा ज़्यादा मैं एग्रेसिव हो गया इक्विटी में। मैं एग्रेसिव इन द सेंस कि मैं थोड़ा ज़्यादा कैपिटल यूज़ कर रहा हूँ इक्विटी में। नॉर्मली मैं ट्वेंटी थर्टी परसेंट करता हूँ, अभी मैं फिफ्टी परसेंट इक्विटी में आ, मैं कैपिटल यूज़ कर रहा हूँ, फिफ्टी परसेंट में मैं बाकी ट्रेडिंग कर रहा हूँ, ऑप्शन ट्रेडिंग कर रहा हूँ। तो अभी मैं इक्विटी में मैं थोड़ा सा चल रहा है, जो प्रॉफिट वॉफिट अच्छा खासा चल रहा है तो वही मेरा चल रहा है अभी। और जो मतलब मेरा ऑप्शन ट्रेडिंग में थोड़ा लॉस वॉस हो रहा है, जो ब्रेक ब्रेक इवन में चल रहा हूँ और वहाँ पर जो थोड़ा चल रहा है वही मेरा हो रहा है अभी। तो आप भी ऐसा थोड़ा सा ट्विक कर सकते हो कि हाँ अभी इक्विटी में थोड़ा मूव आ रहा है तो आने तो जब स्टॉप लॉसेस हिट होंगे तब देखा जाएगा, तब हम लोग स्क्वायर अप करके बैठ साइड लाइन में बैठ बैठे रह सकते ना, तो ऐसा आप कर सकते हो। तो अभी आप थोड़ा सा संभल के करना, क्योंकि अब जोश में आके किसी का वीडियो देख के जोश में आके आप पूरा ट्रेड कर लोगे कि हाँ यहाँ पर ऐसा दिख रहा है, ये कोई बोल रहा है कि ब्रेक करने से ऐसा होगा, आप करो, लेकिन क्वांटिटी साइज कम कर दो, रिस्क कम लो मार्केट में, देन मार्केट जब थोड़ा सा मतलब अच्छा बन जाएगा, जब क्लियर दिखेंगे सब चीज़ें, तब आप उसमें थोड़ा सा रिस्क ज़्यादा ले सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड शेयर फ्रेंड्स। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, शुक्रिया और अपना ख्याल रखना।